नमस्कार साथियों, Sanskriti PCS चैनल पर आप सभी का स्वागत है। मैं हूं चंद्रशेखर। आज हम किसी कंटेंट को लेकर नहीं बल्कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने 2022 प्रारंभिक परीक्षा के कट ऑफ को जारी किया है, उसको लेकर के बात करने वाले हैं। कट ऑफ कितना गया है श्रेणी के हिसाब से और 2021 में जो कट ऑफ रहा है उससे हम तुलनात्मक रूप से देखने की कोशिश करेंगे कि जनरल, ओबीसी या ईडब्ल्यूएस या अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति की कितनी मेरिट गई है। तो यहाँ पर देखें, ये सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2022 का कट ऑफ निम्नवत है। यहाँ पर बताया गया है श्रेणी के हिसाब से अनारक्षित जिसे आप जनरल कहते हैं 111 गया है। यहाँ पर देखेंगे वही स्थिति, तो ये 115 गया है, ये 2021 का है, प्रारंभिक परीक्षा का ही है। अनुसूचित जाति के लिए बताया गया है कि यह 99 गया है, यहाँ पर वही स्थिति 96 देखा गया है। साथ ही साथ उत्तर प्रदेश के जो अनुसूचित जनजाति है उनका 91 गया है, यहाँ पर उत्तर प्रदेश के अनुसूचित जनजातियों का 82 गया है। यहाँ पर देख लीजिए 2022 में अन्य पिछड़ा वर्ग इसका 114 गया है। साथ ही साथ यहाँ पर देखेंगे आप 2021 में तो 113 गया है, अर्थात यहाँ से स्थिति एक नंबर यहाँ पर ज़्यादा दिखाया गया है। साथ ही साथ ईडब्ल्यूएस की बात किया जाए तो यहाँ पर जो देखा गया है 114 देखा गया है, ईडब्ल्यूएस यहाँ 117। बाकी जो श्रेणियाँ हैं अलग अलग श्रेणियाँ अलग अलग उनका कट ऑफ दिया गया है। मोस्टली यही देखा जाता है, तो इस पर हम फोकस कर रहे हैं। अब यहाँ पर दो बातें हमारे सामने आती हैं कि क्या लोक सेवा आयोग रिजर्वेशन को प्रायोरिटी नहीं दे रहा है या वहाँ की शासन व्यवस्था इसको प्रायोरिटी नहीं दे रही है, या फिर एक बात और कही जा सकती है कि इस श्रेणी के जो उम्मीदवार हैं ज़्यादा पढ़ने लगे हैं। तो इस कट ऑफ को देखते हुए आप सभी को अपनी उसी के अकॉर्डिंग रणनीति बनानी है और अपनी तैयारी को पुख्ता करना है। तो इसी के साथ अगली सेशन में मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार, ढेर सारी शुभकामनाएं।